नमस्कार, मैं श्याम बिहारी द्विवेदी और हम मौजूद हैं बुंदेलखंड की धरती जिला छतरपुर में, जहां पर IBC24 के खास कार्यक्रम jansamwad की चौपाल लगी हुई है। हमारे साथ मौजूद है Deepti Pandey जी, जो कांग्रेस प्रवक्ता हैं। आज इन आज इनके साथ मौजूद होकर हम बुंदेलखंड के गंभीर विषयों पर चर्चा करेंगे। साथ ही यहाँ पर जो कार्य रह गए हैं और जो कार्य होने वाले हैं एवं आने वाले मध्य आने वाले मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव की तैयारियां तैयारियों को लेकर कांग्रेस क्या प्लान बना रही है, इन सभी विषयों पर हम इनके साथ चर्चा करेंगे। मैम, IBC24 और Khabar Bebak में आपका स्वागत।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार आप सबको।
मैम, सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं आने वाले मध्य प्रदेश चुनाव के बारे में कि अभी तक बीजेपी का कार्यकाल रहा है, मात्र पंद्रह महीने की कांग्रेस की सरकार आई थी बीच में, लेकिन उसके बाद फिर बीजेपी की सरकार आई और इनके बीच हमने देखा है मैम कि बुंदेलखंड अभी भी विकास के क्षेत्र में पीछे है, तो आखिर दिक्कतें कहाँ हैं?
निश्चित तौर पे आपने बहुत गंभीर मुद्दा रखा है बुंदेलखंड के विकास का और बुंदेलखंड के पिछड़ेपन का। ये आप लोग चौथा स्तंभ हैं, आप सब जानते हैं, आपके माध्यम से ये पूरा देश देखता है, लोगों को पता चलता है कहाँ कमियाँ रह गई हैं। निश्चित तौर पे बीजेपी की लंबी सरकार यहाँ रही है, शिवराज सिंह जी मुख्यमंत्री रहे हैं और जब जनादेश उनके खिलाफ आया तो उनने छल बल से, खरीद फरोख्त से वो सरकार गिरा दी। सबसे बड़ी कमी तो ये है कि लोकतंत्र की हत्या करने वाले लोग यहाँ मौजूद हैं। अब जब तक हम लोकतंत्र की हत्याएं करते रहेंगे, विकास की गाथा आगे नहीं बढ़ेगी। दूसरी बात, हमारे यहाँ के जो जनप्रतिनिधि हैं छतरपुर के, मैं कुछ चीज़ें लाई हूँ। एक ही जो तथ्य है आप लोगों के समक्ष, ये पर्याप्त है ये बताने के लिए कि विकास कहाँ अधूरा है। ये पत्र दो छः दो हज़ार तेईस का है और हमारे छतरपुर की भाजपा की वरिष्ठ नेत्री ललिता यादव जी का पत्र है, जिन्होंने उन्होंने कम से कम ये तेरह मांगें रखी हैं, जिन मांगों में उन्होंने प्राथमिकता दी है मेडिकल कॉलेज जो नहीं बना, यूनिवर्सिटी नहीं बना, छतरपुर को संभाग घोषित नहीं किया गया, यहाँ जो चंदेलकालीन तालाब है उनके सौंदर्यीकरण की राशि आवंटित नहीं हुई, पत्रकारों के लिए भवन नहीं है, आवास के मुद्दों पर बात हुई है, कहीं आवास नहीं बित रहे हैं, छतरपुर के नौगांव रोड पर ट्रांसपोर्ट नगर में विकास की बात इन्होंने कही, अंतर्राज्यीय नवीन बस स्टैंड की इन्होंने बात कही, आप मुक्तिधाम में इलेक्ट्रॉनिक शवगृह की बात कर, दाह की बात करती हैं, आकाशवाणी तिराहा से लेके आगे तक के सड़कों के सौंदर्यीकरण की ओर बात करती हैं, विश्व पर्यटन स्थल खजुराहो में साफ सफाई और बाधन करती हैं। ये पत्र है उनका खुला। आप मेरे Let me completed, let me completed.
लेकिन मैडम आवास,
जब एक महिला नेत्री जो वर्तमान में सत्ता शासन में है उनको ये ज्ञापन देना पड़ रहा है और अभी तक उनकी बातों पर अमल नहीं हुआ, तो आपको ये समझ में आ जाना चाहिए कि विकास यहाँ रुका है, झूठ में रुका है, फरेब में रुका है, झूठी घोषणाओं में रुका है। और इस पत्र को गंभीरता से संज्ञान में ना लेते हुए हमारे शिवराज सिंह चौहान ने ये बता दिया है कि एक तो वो बहन बेटियों को जो बहन कहते हैं, मामा कहते हैं, ये सारे रिश्ते और नाते सिर्फ कहने के हैं, इसलिए विकास रुका है।
लेकिन मैम जहाँ तक आप आवास की बात कर रहे हैं तो भाजपा की केंद्र सरकार ने ही पीएम आवास योजना निकाली थी, गरीबों के लिए पक्का मकान देंगे। और शिवराज सरकार तो कहती है कि हमने पक्के मकान दिए हैं, मध्य प्रदेश में बनवाए हैं, चाहे वो बुंदेलखंड की धरती हो या मालवा की धरती हो, बिंद की धरती हो, महाकौशल की धरती हो, हमने गरीबों तक वो योजना पहुंचाई है और मकान बनवाए हैं। लेकिन इस लेटर के माध्यम से आप बोल रहे हैं कि पक्के मकान नहीं दिए गए हैं, लेकिन शिवराज सरकार तो
देखिए, आपको पहले तो आप अपनी जानकारी दुरुस्त करिए। 2014 के बाद ही देश में विकास नहीं हुआ। 2014 के पहले भी सरकारें थी, 2014 के पहले भी मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री हुआ करते थे, पर दुर्भाग्य देश का है कि 2014 के बाद प्रचार मंत्री हैं। समझ में आया? विज्ञापन की सरकार है। पहले भी प्रधानमंत्री आवास हुए, माननीय इंदिरा गांधी ने आवास दिए, जवाहरलाल नेहरू ने आवास दिए, राजीव गांधी ने आवास दिए, संचार क्रांति आई, दुग्ध क्रांति आई, हरित क्रांति आई, आईटीआई में लोगों को आविष्कार मिले, आपके हाथ में जो मोबाइल है, इलेक्ट्रॉनिक चीजें हैं, स्वर्गीय राजीव गांधी जी की देन है। हम ये नहीं कह सकते कि विकास 2014 के बाद ही हुआ। ये तो एक बेमानी हो गई बातों की। क्या आपने सड़क, लाइट और सबके तार लाके 2014 के बाद फिट किए? क्या भारत में कुछ नहीं था? जो भारत आज़ादी दिला के, जिन कांग्रेस के लोगों ने शहादत दे के भारत को भारत बनाया, विश्व गुरु भारत को, फिर उनकी एकता अखंडता को आगे दिया, उनको विकास दिया, उसके साथ ये बेईमानी है। पर हाँ, एक अंतर साफ है। पहले की सरकारें, इंदिरा गांधी हो या जवाहरलाल जी हो या राजीव गांधी हो, इन्होंने पाँच किलो का अनाज देके पचास रुपए की फोटो थैले में नहीं छपवाई, तो आप कह सकते हैं कि नहीं दिया। वो प्रचार प्रसार नहीं किया, उन्होंने गंभीरता से धरातल पर काम किया। और आज अगर ये सब हो गया होता तो माननीय ललिता जी को ये पत्र लिखने की आवश्यकता ना होती। आप आ जाइए बांध सुजारा पे आ जाइए। बांध सुजारा का कितना पानी मिला, मैं आपके सामने ये सारे साक्ष्य ला रही हूँ। ये दैनिक भास्कर ने प्राथमिकता से छापा हुआ है, ये खबर है। बांध सुजारा का पानी जिन गांवों में पहुंचा है, आधे गांव में पहुंचा, आधे में नहीं पहुंचा। एक सौ इक्यासी पे शिकायतें भी की गई लोग बागों के द्वारा। ये बेईमानी है। फिर आप आ जाइए काठन परियोजना पे। काठन परियोजना का भी यही हाल है। आप जहां तक देख पा रहे हैं, आप आइए जो हिंदुत्व की सरकार की बात करते हैं, महाकाल लोक में क्या आपने अपने जीवन में जितनी भी आपकी उम्र है, क्या आपने ये कभी देखा है, कभी सुना है कि उद्घाटन करने को फर्जी मूर्तियां रख दी गई हों और उद्घाटन के बाद मूर्तियों को बदला जाए? ये क्षेत्र के साथ, लोगों के साथ, देश के साथ, प्रदेश के साथ अन्याय है। उद्घाटन में महिमा मंडित करने वाले मोदी जी जरा सी हवा से महाकाल लोक की मूर्तियां धराशायी हो गईं। ये झूठे हिंदुत्व का ढोंग है, जनता को छलने का ढोंग है। इसमें जो लाखों करोड़ों रुपए बर्बाद हुए हैं, ये खुला भ्रष्टाचार है, व्यापम का भ्रष्टाचार है, महाकाल लोक में हिंदू की आस्थाओं का भ्रष्टाचार है, बहन बेटियों के साथ अत्याचार है। आपको पता है कल की घटना है, परसों की संज्ञान में लीजिए, लाडली बहना के नाम पे, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के नाम पे, आपको पता है इतना भी खौफ नहीं है लोगों में, शासन में, प्रशासन में, जो शिवराज सिंह चौहान अपने आप को मामा कहते हैं और उन्हीं मामा की बहन और भांजी के साथ सागर में क्या हुआ, उसके प्राइवेट पार्ट पर मिर्च डाली गई। मामूली से एक विवाद पे आप अखबार उठा के पढ़िए, बेहद मध्य प्रदेश और सागर संभाग को कलंकित कर देने वाली घटना है। मेरे रोम खड़े होते हैं, उस बहन और बेटी पे क्या बीती होगी जिसके मामूली विवाद पे प्राइवेट पार्ट पे मिर्च डाली गई। कहाँ है मामा का वो बुलडोजर, कहाँ है, कहाँ है मोदी जी का वो बुलडोजर? अपराधियों के घर पे क्यों नहीं चला? उस बहन उस बेटी के लिए शिवराज सिंह चौहान, उनकी स्मृति ईरानी और उनकी महिला नेत्री, यहाँ तक कि छतरपुर में सागर संभाग में जो भाजपा की दिग्गज नेत्रियां हैं, उनके मुंह से एक आवाज़ क्यों नहीं आती? क्या उन्हें दर्द नहीं होता? क्या बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ का नारा देने में वो महिलाएं आगे रहती हैं? लाडली लक्ष्मी की फार्म जो महिलाएं, महिला नेत्रियां घर घर जाके भरवाती हैं, वो ये नहीं पूछ पाती कि इस महिला के साथ अन्याय क्यों? क्या भाजपा की महिला नेत्रियों का जो हृदय है वो नहीं पसीजता? क्या उनके आंसू नहीं आते? कितनी गंभीर घटना है, इसको कब संज्ञान में लेंगे? विकास यहाँ रुका है, झूठी घोषणाओं में रुका है, फर्जी वादों में रुका है, छल बल में रुका है, खरीद फरोख्त में रुका है। क्या समझते हैं आप, जिला पंचायत में करोड़ों का अरबों का घोटाला हो रहा है, किसके संज्ञान में नहीं है? सहकारी बैंक में भाई भतीजा बात चल रहा है, किसके संज्ञान में नहीं है? यहाँ की हम अपने बड़ा मलेरा क्षेत्र की बात करते हैं, ये वो मैं लाई हूँ कि बड़ा मलेरा में लोगों को ये पता चलता है जब सोनोग्राफी मशीन का उद्घाटन होता है तब लोगों को वहाँ पता चलता है कि वहाँ महिला डॉक्टर भी हैं। उसके पहले महिला डॉक्टर वहाँ नहीं रही, महिलाएं कहाँ दिखाने जाए? ये कौन सा भ्रष्टाचार है? और हम बात करते हैं कि हमने विकास किया है, क्या विकास किया है? नाम बदलने का? अगर नाम ही बदलना है तो भारत को स्वर्ग नाम रख दो, स्वर्ग में तो सारी सुविधाएं हैं। ये झूठ, ये फरेब। मैं आपसे पूछती हूँ, आप पत्रकार हैं, आप हमारे भाई हैं, पढ़े लिखे हैं, आपको रोजगार के नाम पे जब पकौड़े तलने को कहा जाए तो दिल में दर्द आपके भी होता है। आपके घरों में जब चूल्हा जलता है तो महंगाई की मार से आपकी माँ बहन बेटियां भी परेशान हैं। एक तरफ तो उन्हें चूल्हे की आग सताती है, दूसरी तरफ आपकी बेरोजगारी की आग सताती है, और तीसरी तरफ बहन बेटी के साथ अत्याचार ना हो ये आग सताती है। विकास यहाँ रुका है।
लेकिन शिवराज सरकार तो कहती है कि हम बेरोजगार बेरोजगारी भत्ता देने वाले हैं, महिलाओं के लिए कहती है कि हम लाडली बहना योजना लेकर आए हैं। वहीं आप बोल दिए कि इनकी लाडली बहना योजना जो है वो कारगर साबित नहीं होगी, कांग्रेस की जो कमलनाथ की सरकार।
आपने आपने बताया, अगर ये कारगर से दो लाडली बहना योजना में इतनी डिफिकल्टी, इतनी परेशानियां हैं कि सौ में अगर फार्म भराए जाएं तो पाँच को लाभ नहीं मिलेगा। जहां आप हमारी बात करते हैं, आप हिमाचल जाइए, आप छत्तीसगढ़ जाइए, यहाँ तक कि आप कर्नाटक पहुँच जाइए, हमने जो वादे किए हैं वो हम निभा रहे हैं। राजस्थान में हमारी सरकार पाँच सौ रुपये में गैस सिलेंडर दे रही है, बहन बेटियों को गुजारा भत्ता दिया जा रहा है। तो कांग्रेस मुद्दों पे बात करती है और जनहित में बात करती है और काम करके दिखाती है, झूठे वादे नहीं करती।
अच्छा मैम, इस बार क्या लगता है कि भाजपा के साथ आपका मुकाबला 50-50 रहेगा कि एक तरफा कांग्रेस की सरकार प्रदेश में आएगी?
देखिए, निश्चित तौर पे आप इस धारणा को हटा दीजिए, मेरा मुकाबला या कांग्रेस का मुकाबला भाजपा से नहीं है, हमारा मुकाबला झूठ और छल से है, झूठे दिखावे से है, झूठे वादों से है। और कांग्रेस अपनी सफलता प्राप्त करेगी, लोगों की जनहितैषी सरकार देने में हम सफल होंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद।